सिदा महाराष्ट के वर्धा चलते हैं पेम मोदी क्या कुछ कह रहें सुनते हैं एक साल पुर्ण होने का ये उत्सव बिनोबाजी की ये साधनास्थली महातमा गांधी जी की कर्मभुमी वर्धा की ये धर्ती ये उपलब्दी और प्रेना का ऐसा संगम है जो विक्सीद भारत के हमारे संकल्पों को नई उर्जा देगा पीश्व कर्मा योजना के जरिये हमने क्रम से सम्रुद्दी इसका काउसल से बहतर कल का जो संकल्प लिया है वर्धा में पापु की प्रेनाएं हमारे उन संकल्पों को सिद्धी तक ले जाने का माध्यम बनेगी मैं इस योजना से जुड़े सभी लोगों देश भर के सभी लाभार्थियों को इस आउसर पर बधाई देता हूं साथियों आज अम्रावती में पी एम मित्र पार्क की आधार सिला भी रखी गई है आज का भारत अपनी टेक्स्टाइल इंडस्ट्री को वैस्विक बाजार में टॉप पर ले जाने के लिए काम कर रहा है देश का लक्ष है भारत की टेक्स्टाइल सेक्टर के अजारों वर्थ पुराने गवरव को उनर स्थापित करना अम्रावती का पी एम मित्र पार्क इसी दिशा में एक और बड़ा कदम है मैं इस उपलब्दी के लिए भी आप सभी को बहुत बहुत शुपकामनाई देता हूँ साथियों हमने विश्व कर्मा योजना की पहली बर्षगाण के लिए महराश्त्र को चुना हमने परधा की इस पवित्र धर्ती को चुना क्योंकि विश्व कर्मा योजना केवल तरकारी प्रोग्रेम भर नहीं है के योजना भारत के हजारों वर्ष पुराने कौशल को विश्वीद भारत के लिए इस्तमाल करने का एक रोड मैप है आप याद करिए हमें इतिहास में भारत की समरुद्धी के कितने ही गवरवसाली अध्याय देखने को मिलते हैं इस सम्रुद्धी का बड़ा आधार क्या था उसका आधार था हमारा पारंपारिक कौशल उस समय का हमारा शिल्प हमारी इंजिनेरिंग हमारा विज्ञान इस दुनिया में के सबसे बड़े वस्त्र निर्माता थे हमारा धातु विज्ञान अमारी मेटलर्जी भी रिश्व में बेजोड थी उस समय के बने मिट्टी के बरतनों से लेकर भवनों की डिजाइन का कोई मुकाबला नहीं था इस ज्ञान विज्ञान को कौन घर घर पहुँचाता था तुतार लोहार तोनार कुमार मुर्तिकार जर्मकार बढ़ई मिस्त्री ऐसे अनेक पैशे ये भारत की सम्रुद्धी की बुनियाद हुआ करते थे इसलिए गुलामी के समय में अंग्रेजों ने इस स्वदेशी हुनर को समाप्त करने के लिए भी अनेकों साजी से की इसलिए ही परधा की इस धर्ती से गांदीजी ने रामिर उद्ध्योग को बढ़ावा दिया था लेकिन साथियों ये देश का दुर्भाग्य रहा कि आज हदि के बाद की सरकारों ने इस हुनर को वो सम्मान नहीं दिया जो दिया जाना चाहिए था उन सरकारों ने विश्व कर्मा समाज की लगातार उपेट्षा की जैसे जैसे हम शिल्प और कौशल का सम्मान करना भूलते गए भारत प्रगती और आधुनिक्ता की दोड में भी पिछडता चला गया ताथियों अब आज़ादी के सत्तर साल बात हमारी सरकार ने इस परंपरागत कौशल को नई उर्जा देने का संकल्प लिया इस संकल्प को पुरा करने के लिए हमने पी-एम विश्व कर्मा जैसी योजना शुरू की विश्व कर्मा योजना की मुल्भावना है सम्मान सामर्थ और सम्रुद्धी यानि पारंपरिक हुन्र का सम्मान कारी गरों का ससक्तिकराण और विश्व कर्मा बंधों के जीवन में सम्रुद्धी ये हमारा लक्ष है और साथियों विश्व कर्मा योजना की एक और विश्यस्ता है जिस केल पर जिस बड़े पैमाने पर इस योजना के लिए अलग-अलग विभाग एक जुढ हुए हैं ये भी अबुत्पुरा है देश के साथ सो से ज़्यादा जिले देश की धाई लाग से ज़्यादा ग्राम पंचायत देश के पांच हजार सेरी स्थानिय निकाय ये सब मिलकर इस अभियान को गति दे रहे हैं इस एक वर्स में ही अठारा अलग-अलग पैसों के पीस लाग से ज़्यादा लोगों को इससे जोडा गया सिर्फ साल भर में ही आठ लाग से ज़्यादा सिल्फकारों और कारीगरों को स्कील ट्रेनिंग, स्कील अप्ग्रेडेशन मिल चुकी है अकेले महरास्ट में ही साठ हजार से ज़्यादा लोगों को ट्रेनिंग मिली है इस में कारीगरों को, मोडन मशिनरी और डिजिटल पूर्स जैसी नई टेक्नलोजी भी सिखाई जा रही है अब तक साड़े छे लाग से ज़्यादा विश्वकर्मा बंधों को आदूनिक उपकरण भी उपलब्द कराए गये है इससे उनके उत्पादों की क्वालिटी बहतर हुई है, उनकी उत्पादकता बड़ी है इतना ही नहीं, हर लाभारती को पंदरा हजार रुपिय का इबावचर दिया जा रहा है अपने वैवसाय को आगे भनाने के लिए पीना गारंटी के तीन लाख रुपिय तक लोन भी मिल रहा है मुझे खुशी है कि एक साल के भीतर भीतर विश्व कर्मा भाई बहनों को चौदा सो करोड रुपिय का लोन दिया गया है यानि विश्व कर्मा योजना हर पहलू का ध्यान रख रही है तभी तो ये इतनी सफल है तभी तो ये लोग प्रिय हो रही है और अभी मैं हमारे जितनरा माजी जी प्रदर्शनी का वर्ड़न कर रहे थे मैं प्रदर्शनी देखने गया था मैं देख रहा था कितना अध्वूत काम प्रंपरा ग्रूप से हमारे हाँ लोग करते हैं और जब उनको नए आधुनिक टेक्नोलोजी टूल मिलते हैं ट्रेजिंग मिलते हैं उनको अपना कारोवार बढ़ाने के लिए सीड मनी मिलता है तो कितना बड़ा कमाल करते हैं वो अभी मैं देख के आया है और यहां जो भी आप आये हैं न मेरा आपसे भी आगरह है कि आप यह प्रदर्शनी जुरूर देखें आपको इतना गर्व होगा कि कितनी बड़ी क्रांती आई है साथियों हमारे पारंपारिक काउसल में सबसे ज़्यादा भागिदारी SC, ST और OBC समाज के लोगों की रही है अगर पिछली सरकारों ने विश्व कर्मा बंधों की चिंता की होती तो इस समाज की कितनी बड़ी सेवा होती लेकिन कॉंग्रेस और उसके दोस्तों ने SC, ST, OBC को जान भुज़ करके आगे नहीं बढ़ने दिया हमने सरकारी सिस्टिम से कॉंग्रेस की इस दलीप पिछडा विरोती सोच को खत्म किया है पिछले एक साल के आखड़े बताते हैं कि आज विश्वकर्मा योजना का सबसे ज़्यादा लाब SC, ST और OBC समाज उठा रहा है मैं चाहता हूँ विश्वकर्मा समाज इन परंपरी कारियों में लगे लोग केवल कारीगर बनकर न रह जाए बलकि मैं चाहता हूँ विश्वकर्मा भाई बहनेों के काम को MSME का दर्जा दिया है One district, one product और एकता मौल जैसे प्रयासों के जरिये पारंपरी उत्पादों को की मार्केटिंग की जा रही है हमारा लक्ष है कि ये लोग अपने बिजनस को आगे बढ़ाएं ये लोग बड़ी बड़ी कंपनियों की सप्लाइच चेन का हिस्सा बने इसलिए ONDC और GEM जैसे माध्यमों से शल्पकारों, कारीगरों और छोटे कारोबारियों को अपना बिजनस बढ़ाने में मदद का रास्ता बन रहा है ये शुरुवात बता रही है जो वर्ग आर्थिक प्रगती में पीछे छुट रहा था वो विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थे बवस्ता में एहम रोल निभाएगा स्कील इंडिया मिशन है वो भी इसे ससक्त कर रहा है कौशल विकास अभियान के तहट भी देश के करोडों नौजवानों की आज की जरुतों के हिसाब से स्कील ट्रेनी हुई है स्कील इंडिया जैसे अभियानों ने भारत की स्कील को पूरी दुनिया में पहचान दिलानी चुरू कर दी थी और हमारे स्कील मंत्राले हमारी सरकार बनने के बाद हमने अलग स्कील मंत्राले बनाया और हमारे जेन चोधरी जी आज ये स्कील मंत्राले का कारोबार देखते हैं उनके नेत्रुतों में इसी साल फ्रांस में वर्ल्स किल्स पर बहुत बड़ा आयोजन हुआ हम ऑलिम्पिक की जो चर्चा बहुत करते हैं लिए उस फ्रांस में अभी एक बहुत बड़ा आयोजन हुआ इसमें कील्ड को लेकर के हमारे थोटे थोटे काम करने वाले कारीगर और उन लोगों को बेजा गया था और इसमें भारत ने बहुत सारे अवर्ड अपने नाम किये हैं यह हम सब के लिए गर्व का विशे हैं डबल इंजिन सरकार की इच्छा शक्ति का पता चलता है हम देश भर में ऐसे ही सेवन साथ पी एम मित्र पार्क खापित कर रहे हैं अमारा विजन है farm to fiber, fiber to fabric, fabric to fashion, fashion to foreign यानि विजर्व के कपास से यही high quality fabric बनेगा और यहीं पर फैब्रिक से fashion के मुताबिक कपड़े तयार किये जाएंगे यह fashion विदेशों तक export होगा, इसे किसानों को खेती में होने वारा नुक्षान पंध होगा उन्हें उनकी फ़सल की अच्छी किमत मिलेगी, उसमें value addition होगा अकेले PM मित्र पार्क से ही यहां आठ से दस हजार करोड रुपिये के निवेश की संभावना है इससे बिदर्ब और महराष्ट में युवाओं के लिए रोजगार के एक लाग से जादा नए आउसर बनेंगे यहां दूसरे हुद्योगों को भी बढ़ हवा मिलेगा नई supply change बनेगी देश्ता निर्याद बढ़ेगा आमदनी बढ़ेगी और भाई और बहनों इस अउद्योगी प्रगति के लिए जो आधूनिक इंफ्रास्रक्टर और कनेक्टिविटी चाहिए महराश्त्र उसके लिए भी तैयार हो रहा है नए हाई वेज, एक्स्प्रेस वेज, सम्रुद्धी महामार्ग, पोटर और एर कनेक्टिविटी का विस्तार महराश्त्र नई आउद्योगी क्रांति के लिए कमर कस चुका है साथियों, मैं मानता हूँ महराश्त्र की पहु आयामी प्रगति का अगर कोई पहला नायक है तो वो है यहां का किसान जब महराश्त्र का विदर्फ का किसान खुशाल होगा तबी देश भी खुशाल होगा इसलिए हमारी डबल इंजिन सरकार मिलकर किसानों की सम्रुद्धी के लिए काम कर रही है आप देखिए पी-एम किसान सम्मान निति के रूप में केंद्र सरकार 6,000 रुपिय किसानों के लिए बेजती है महराश्त्र सरकार उसमें 6,000 रुपिय और मिलाती है महराश्त्र के किसानों को अब 12,000 रुपिय सालाना मिल रहा है फसलों के नुक्सान की कीमत किसान को न चुकानी पड़े इसके लिए हमने एक रुपिय में फसल भीमा देना शुरू किया है महराश्त्र की एकनाच शिंदेजी की सरकार ने पिसानों का बिजली बिल भी जीरो कर दिया है इस छेत्र में चिंचाई की समस्या के समाधान के लिए हमारी सरकार के समय से ही कई प्रयास शुरू हुए थे लेकिन बीच में ऐसी सरकार आ गई जिसने सारे कामों पर ब्रेक लगा दिया इस सरकार ने फिर से सींचाई से जुड़े प्रोजेस को गती दी है इस छेत्र में करीब 85,000 करोड उपिय की लागत से पैन गंगा नल गंगा नदियों को जोडने की परियोजना को हाली में मंजुरी दी गई है इससे नागपूर, परधा, अमरावती, यवत्मार, अकोला, उल्डाना, इंच जिलों में दस लाग एकड जमिन पर सीचाई की सुविदा मिलेगी साथियों हमारे महरास्त्र के किसानों की जो मांगे थी उन्हें भी हमारी सरकार पूरा कर रही है प्याज पर एक्सपोर्ट टेक्स 40 प्रतिशत से घटा कर 20 प्रतिशत कर दिया गया है खाज्य तेलों का जो आयात होता है उस पर हमने 20 प्रतिशत टेक्स लगा दिया है रिफाइंड स्वयाबीन तूरिय मुखी और पाम ओयल पर कस्टम ड्यूटी को साड़े 12 प्रतिशत से बढ़ा कर साड़े 32 प्रतिशत कर दिया है इसका बहुत फाइदा हमारे स्वयाबीन उगाने वाले किसानों को होगा जल्द ही इन सब प्रयासों के प्रणाम भी हमें देखने को मिलेंगे लेकिन इसके लिए हमें एक सावधानी भी बरतनी होगी जिस कॉंग्रेस पार्टी और उसके दोस्तों ने किसानों को इस हालत में पहुँचाया परबाद किया हमें उन्हें फिर मोका नहीं देना है क्योंकि कॉंग्रेस का एक ही मतलब है जूट तोखा और बेहिमानी इन्होंने तेलंगना में चुनाओं के समय किसानों से लोन माफी जैसे बड़े-बड़े वादे की है लेकिन जब इनकी सरकार बड़ी तो किसान लोन माफी के लिए भटक रहे है कोई उनकी सुनने वाला नहीं है मारास्त में हमें इनकी दोखे बाजी से बचकर रहना है साथियों आज जो कॉंग्रेस हम देख रहे हैं ये वो कॉंग्रेस नहीं है जिससे कभी महत्मा गांधी जी जैसे महाप्रूष चुड़े थे आज की कॉंग्रेस में देश भक्ति की आत्मा दम तोड़ चुकी है आज की कॉंग्रेस में नफ्रत का भूत दाखिल हो गया है आप देखिए आज कॉंग्रेस के लोकों की भाषा उनकी बोली विदेशी धर्ती पर जाकर उनके देश भिरोधी एजन्डे समाज को तोड़ना देश को तोड़ने की बात करना भारतिय संस्कृति और आस्ता का अपमान करना ये वो कॉंग्रेस है जिसे टुकडे टुकडे गैंग और अर्बन नक्सल के लोक चला रहे हैं आज देश की सबसे ब्याइमान और सबसे ब्रस्क कोई पार्टी है तो वो पार्टी कॉंग्रेस पार्टी है देश का सबसे ब्रस्क परिवार कोई है तो वो कॉंग्रेस का साही परिवार है साथियों जिस पार्टी में हमारी आस्था और संस्कृति का जरासा भी सम्मान होगा वो पार्टी कभी गणपती पूजा का विरोध नहीं कर सकती लेकिन आज की कॉंग्रेस को गणपती पूजा से भी नफ़रत है महारास्त की धरती गवाह है आजादी की लड़ाई में लोकमाने तिरकर के नेत्रतों में गणपती उच्छो भारत की एकता का उच्छो बन गया था गणपती उच्छो में हर थमाज और बर्क के लोग एक साथ जुड़ते थे इसलिए कॉंगलेस पार्टी को गणपती पूजा से भी चीड है मैं गणेस पुजन कारकेम में चला गया तो कॉंगरेस का तुष्टी करण का भुज जाग उठा कॉंगरेस गणपती पूजा का विरोध करने लगी तुष्टी करण के लिए कॉंगरेस कुछ भी कर रही है आपने देखा है करना टका में तो कॉंगरेस सरकार ने गणपती बप्पा को ही सलाखों के पीछे डाल दिया गणपती की जिस मुर्ती की लोग पूजा कर रहे थे उसे पुलिस वेन में कैद करवा दिया महराश्ट्र गणपती ची आराध ना करीद होता आणि करना टकात गणपती ची मुर्ती पुलिस वेन मद्दे होती आथियों पुरा देश गणपती के इस अपमान को देख करा क्रोशित है मैं हरान हूँ इस पर कॉंग्रेस के सयोकों के मुव पर भी ताला लग गया है उन पर भी कॉंग्रेस की संगत का ऐसा रंग चड़ा है कि गणपती के अपमान का भी विरोध करने की उनमें हिम्मत नहीं बची है भाई और बेनों हमें एक जुठ होकर कॉंग्रेस के इन पापों का जबाब देना है हमें परंपरा और प्रगती के साथ खड़ा होना है हमें सम्मान और विकास के एजेंडे के साथ खड़ा होना है हम साथ मिलकर महराष्ट की अस्विता को बचाएंगे हम सब साथ मिलकर महराष्ट का गवरव और बढ़ाएंगे हम महराश्त न के सपनों को पूरा करेंगे इसी भाव के साथ इतनी बड़ी तादाद में आकर के इस महत्पूर्ण योजनाओं को आपने जो उसकी ताकत को सम्झा है इन योजनाओं का विदर्प के जीवन पर हिंदुस्तान के सामान निवेक्टे के जीवन पर कैसा प्रभाव होना है ये आपकी विजार सभा के कारण मैं इसे मैसूस कर रहा हूँ मैं एक बार फिर सभी विश्व कर्मा साथ्यों को पिदर्द के और महराज्ट के सभी मेरे भाई बहनों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मेरे साज बोल ये भारत माता की दोनों हाथ उपर करके भारत माता की बहुत बहुत धाने हूँ तो प्रधान मंत्रे इंद्रमोधी को आपने सुना महराज्ट के वर्दा में और साथी साथ कांगरेस पर जम्पकर हमला प्रधान मंत्री ने बोला ये कहा कि कॉंग्रेस पार्टी एजिंडा चलाती है कॉंग्रेस को अर्बन नकसल चला रहे है कॉंग्रेस को तुकड़े तुकड़े ग्यांग चला रहे है कॉंग्रेस पर जम कर हमला बोला कॉंग्रेस तुष्टिकरन की राचनीती करती है और कर रही है विदेश में कॉंग्रेस का देश विरोधी एजेंड एक बार फड़ से सबके सामने आ गया है तो एक तरह प्रधान मंत्री अंद्री मोदी ने पीम विश्व कर्मा योशना के बारे में बताया कि कैसे जो विश्व कर्मा समाज है उनको इस योशना से लाब मिला है लाब भानवित हुए हैं लोग फायदा हुआ है इस सरकार ने सबसे ज़ादा लोगों के बारे में सोचा है और देखे जब विश्व कर्मा योजना की बात आती है तो सीधा सीधा 18 सेक्टर्स या जो लोग हैं उनको इससे फायदा पहुचा है इससे पहले क्योंकि प्रधान म कंत्रेंद्र मोदी की तरफ से यहां पर कहा गया लेकिन इस दोरान इब फिर से कॉंग्रेस पर हमलावार पीम दिखें